हेलो मैं डियर स्टुडेंट्स मैं आपके हिंदी टीचर नीतिका गुपता एक बार फिर से आई हूं आप लोगों से मिलने आपके लिए नया टॉपिक नए चेक्टर के साथ जिसका नाम है हम है सूरज चान सिथारे अभी मुझे बहुत खुश हुए जानकर कि आपने लास ज सुड़ा बेना इंटरनेर्शन स्कूर सुटे तो टोडेः वी अगों टो स्टार्ट हिंदी परिवेश आपके पास दूसरी बुक है ना एक हिंदी व्याकरन एक हिंदी परिवेश है तो अभी हाज हम पढ़ेंगे हिंदी परिवेश कख शातीन विशय हिंदी हिंदी कविता हम है सूर चान सितारे हम लोग इस कविता को पढ़ेंगे फिर इस कविता का अर्थे जानेंगे चलो ते स्टार्ट करते है ना एंड आप लोग भी हमारे साथ यह कविता पढ़ेंगे हम हैं सूरत चान सितारे हम नन्ने नन्ने बालक हैं चैसे नन्ने नन्ने रजकर लेकिन हम नन्ने रजकर ही हैं पिशाल परवत बन जाते हैं हम बच्चों की दुनिया ही एक अजीव करीब निराली हम सूरत मूरत मंदिर की हर सूरत है बोली भाली यहाँ न कोई भेद रंग का सबके सब हैं एक रंग के पूरो पश्चिम उत्तर दक्षिन सभी दिशाएं एक संग हैं पृत्वी मा के राज दुलारे हम हैं सूरत चान सितारे एक धरा की ही गोदी में सारे बच्चे बड़े हुए हम एक हमारी आसमान चत एक हमारी सांस पवन है दूप चान नी के कपड़ों से ढखा हुआ हम सबका तन हैं हम हैं एक बिश्चु के तारे हम हैं सूरत चान सितारे इसके कवी कौन है यह कविता किसने लिखी है द्वारिका प्रिशाद महेश्वरी अभी इसके कवी क्यों है लेखा क्यों ने आपको पता यह कविता है तो कविता को जो लिखता है वो कवी कहलाता है काभी स्पूरी कविता का अर्थ दिय। हम सूरज चाल सितारे हम नन्नने बालक है जैसे नन्ननननने रजक lookout ? मतलब यहां कभी क्या कह रहा है ? पूरज चान्ट सितारे जैसे चुट चुट चुटे बच्चे हैं. धूल के रज मतलब धूल धूल। जो छुट चुटे pełती प्रट के चुट पार्टिकल्स होते हैं जये ड़स्ट पार्ट को परवत जाते हैं ननेन रच पारवत मुष पहाण जाते हैं तो पता है कि बहुत बच्चे जब बड़े होते हैं तो एक बिशाल परवज्य से मतलब बहुत स्ट्रॉंग हो जाते हैं फिर है हम बच्चों की दुनिया ही एक अजीब गरीब निराली बच्चों की दुनिया कैसी होती है एक अजीब गरीब मतलब बिच्चित्र होती है निदाली मतलब बहुत अच्छी जिसमें उन्हें उनकी दुनिया में खैलना कूनना और मस्ती करना पढ़ाई करना सब कुष आता है ना तो बच्चों की दुनिया बहुत फिचित्र होती है हम सूरत मूरत मंदिर की हर सूरत है भोले बाली भोले बाली मतलब क्यूट सी जैसे भगवान की मूर्ति होती है न मंदिर में कितने अच्छे लगते हैं भगवान देखने में बहुत भोले बाले से लगते हैं एसे छुटी छुटे बच्चे भी बगवान के जैसे बोले वाले क्यूट से लगते हैं यहा नगोई भेद रंग का सबके सब हम एक हैं यहां कोई रंग का भेद मतलबitte कलर क 모두 कोई नहीं है सारे बच्चे एक साथ मिलकर खेलते हैं कोई यह नहीं देखता है कौन कैसे रंग का है कैसा लगता है बच्चों की दोस्ती जब होती है तो वो कोई भी रंग और भेद नहीं करते जैसे भगवान है न वो अपने सारे भक्तों को एकी तरह से एक ही जैसा आशीर बात देते हैं ऐसे ही बच्चे भी अपने सारे फ्रेंड्स के साथ एक साथ मिलकर खेलते हैं उनमें कोई भेदवाव नहीं होता है पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिन सबी दिशाएं एक संग है पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिन बच्चों के लिए सब दिशाएं एक समान है वो कहीं भी घूमते फिरते खेलते रहते हैं उनकी दिशा का अलग-अलग कोई मितलब नहीं है पृथिवी मा के राज दुलारे हम है सूरज चान सितारे जैसे प्रिक्रती नेचर और पृथिवी के लिए सूरज चान बराबर का ही रोशनी देता है ऐसा तो है नहीं सूरज किसी को जाधा रोशनी देता है और किसी को कम या चान अपनी चान नहीं किसी को जाधा दे या कम दे ऐसा नहीं है ना सबको बराबर देता है ही हम है सूरशां सितारे सूरच चान के जैसे बिना भेदवाओ के सबको बराबर बराबर रोशनी देते हैं एक धरो मतलब यह पूरी पृठिवी धरती एंसारा सनसार तो है की बढ़ गोदी में सारे बच्चे एक साथ एक ही जैसे बड़े हुते हैं इसा तो है ने कोई बहुत जल्दी बड़ा हो जाता है कोई दीरे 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 बड़ा होता है नहीं न सारे बच्चे एक साथ एक ही धर्ती पर बड़े होते हैं एक हमारी आस्मान चत एक हमारी सास पवन है आस्मान चत मतलब जो आस्मान है सब के उपर बराबर ही है ना ऐसा नहीं है ना कहीं पर आस्मान है कहीं पर नहीं है जितनी भी बच्चे हैं जो भी है सब के उपर एक ही आस्मान की चत है एक हमारी सास पवन है सास मतलब breathing जो होती है न हम लोग सास लेते हैं हवा सरी तो लेते हैं तो हवा भी हमें बराबर बराबर का सबको एक साथ ही वायू मतलब हवा देती है जिससे हम सास लेते हैं धूप चांदनी के कपड़ों से धका हुआ हम सबका अतन है चांद नी जो चांद अपनी चांदनी विखेटता है ना इवनिंग में और स्टार्ट भी अपना जब चमकते हैं तो उससे पूरा ऐसे लगता है ना कितना सुन्दर रखता है आसमान तो धूप चांदनी के कपड़ों से ढखा हुआ हम सब का अतन है अगर सूरी की धूप अगरती है उसी से तो मारा वायू मेंडल पूरी प्रिकृति धग जाती है बच्चों को भी ना सब को तो कहते हैं जैसे हम अपने तन को कपड़ों से डखते हैं ऐसी धूप चांदनी से पूरी प्रिकृति को भी हुए हैं हम हैं एक विष्व के तारे हम हैं सूर्च चांस से सूर्च में तारे हैं मितलब और पूरा कांट्री सा हैप ही तो है कोय अलग अलग नहीं है न हम हैरे शूरत चांस सै तारे सूरच चंद्रमा उम्हें वर्ल्ड को एक नजर से देखता है उसके लिए ऑसा थो नहीं इंडिया लग एखोए कोई कंट्री य लग सारी कंट्र पूरे वर्ल्ड को एकी नजर से दिखता है, एकी जैसी रोशनी देता है और एकी जैसी हवा देते हैं, एकी जैसी चान, चान नी देता है, इसके पोईट कौन थे, द्वारी का प्रिशाद महेश्वरी, आपको अच्छी लगी नहीं कविता, हम है सूर चान सितारे, यह हैं द अभी हम इस कविता का अव्यास, मतलब exercise solve करेंगे, ठीक है न, तो सबसे पहले नए शब्द, मतलब new words, अपने इसमें बहुत सारे शब्द ऐसे पढ़े हैं जिसका आपको मतलब नहीं पता, तो इसमें इस शब्द का meaning बताया गया है, एकी करके हम सबको पढ़ेंगे, पहला नन्य नन्य वर्ड आया था न, उसका विता में, उसका मतलब होता है, नन्य मतलब छोटे, चोटे मतलब छोटे मतलब लिटेल Green स्मॉल साइज, रज कंड मतलब धूल के कंड मैंने बताय थे ना धूल मिट्टी के जो छुट छुट चुटे से कर्ण होते हैं उसको रज कंड बोलते हैं रज मतलब धूल कंड मतलब कर्ण English में क्या बोलते हैं dust particles next is विशाल विशाल मतलब बड़ा मतलब बहुत बड़ा big size इसको क्या बोलते हैं विशाल परवत पहाड परवत आपने देखे हैं कितने उची उची पहाड होते हैं पहाडों को क्या बोलते हैं परवत मतलब mountains next is निराली निराली मतलब अनोखी अनोखी मतलब अलग एकड़म सुन्दर सी सूरत मतलब शकल सूरत वड़ा है था उसमें यह गुजरात वाला सूरत नहीं उस तो एक प्लेस है यहां सूरत मतलब फेस हमारा जो फेस होता है उसको शकल होती है ना हमारी जो उसको सूरत बोलते है next is भेद भेद मतलब अंतर मतलब different अंतर होता है ने समय ऐसी उसको क्या बोलते है भेद एक नया वर्ड कौँसा है संग संग मतलब साथ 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 होते है ना एक दूसरे के वो word है संग next is धरा, धरा मतलब धर्ती धर्ती के एक और क्या बोलते हैं? धरा तब इस अर्थ, ये पूरी धर्ती पवन मतलब हवा, मतलब इंग्लिश में क्या बोलेंगे? एर नया वर्ड सिखा ना हवा को पवन भी कहते हैं आपको नहीं पता था? पता था, very good तन मतलब शरीर, ये हमारे जी बोडी है ना शरीर है ना, इसको क्या बोलते हैं? तन विश्व मतलब संसार, मतलब इस वर्ड, ये पूरा संसार इसको क्या बोलते हैं? विश्व हो गया ना? नेने शब्द सीखे हैं ना हमने? अभी हम पढ़ेंगे अभ्याश, अभ्यास में क्या है? देखते हैं, कुछ वर्ड से यहाँ पर दिये हुए हैं, इनको हम पढ़ते हैं, ठीक है? शरुत लेख, मतलब सुने कर लिखना है, listening and writing skills आप अपने परंट से बोलेंगे, वो यह वर्ड बोलेंगे और आपको यह लिखना है यह मतलब हाट वर्ड होते हैं ना in English में? जैसे कुछ वर्ड आपको पढ़ने में नी आते हैं, लिखने में तो हाट वर्ड बोलते हैं ना उनको? ऐसी यहापे यह Listening and Writing Skills के लिए शुरुत लेख मतलब सुनना और लेख मतलब लिखना पहला कॉनसा वोड है? रजकन दूसरा विशाल तीसरा परवत फिर दुनिया फिर कॉनसा है? अजीब फिर गरीब फिर मूरत पस्चिम उत्तर दक्षिन पृत्वी आसमान सांस चांदनी ठीक है? यह अच्चे नियुनु वोड्स थे ना इनको आपको लिखना है नेक्स्ट कविता की बाद इसमें क्या है? नीचे दिये प्रिश्णों के उत्तर दीजिए आपको इसमें कुश्चन आंसर दियो है ना प्रिश्ण उत्तर तो आपको पढ़ने है ध्यांसर उसके उत्तर देने आपने पूरी पोयम पढ़िए पूरी कविता पढ़िए तो कविता से आपको आंसर देने चलो कुश्चन आंसर देखते हैं मौकिक मतलब आपने यादे हिंदी ग्रामर में हिंदी व्यक्रण में चेप्टर पार्थ एक पढ़ा था जिसका नम था भाषा भाषा के दो रूपते कौन से मौकिक और लिखित तो यहां पर क्या लिखा है इन पृष्णों के उत्तर कैसे देना है मौकिक मतलब स्रेप बो तो आंसर है यही कविता नन्ने नन्ने बच्चों के बारे में है फिर खा नमबर क्या है नन्ने रजकन क्या बन जाते हैं मतलब नन्ने जो धूल की कर्ण होते वो क्या बन जाते बताय था ना वेरी गुड याद आगे आपको नन्ने रजकन विशाल परवत बन जाते हैं फि प्रिथिवी मा के राज दुला रहे हैं फिर अभी तो यह बोल कर हो गया मौखी कांसल अभी हमको लिख कर देना है उत्तर का नंबर में क्या है एक हमारी आस्मान च्छत एक हमारी सांस पवन है इन पंक्तियों के द्वारा बच्चे क्या कहना चाहते हैं तो यह जो दो लाइं अजने सांस के रूप में एक जैसी हवा मिल रही है मितलब एक हमारी आस्मान च GC एक ही आस्मान की चत है और एक ही जैसी हवा सब को मिलती है मैंने बताय थना कि हवा स Ubiper सेब को बरावर मिलती है सा नहीं किसी को कम दे और किसी को चादबred next question question कौन सा है khan no.4 देशाओं के नाम लिखे आपने देशाओं पता है न न, 4 औंसी होती है very good, सब को पता है कौन कौन सी होता द बताओ जारा पूरा, पश्चीम, उत्तब, दक्षिन very good next second number question में क्या है कविता की पंक्तियां पूरी कीजी आपने पूरी कविता पढ़ी है ना पहले पढ़ी थी फिर उसका अर्थ देखा था तो इसकी पंक्तिया पूरी कीजिए मतलब लाइन पूरी कीजिए पूरा पस्चेम और उत्तरदक्षिन सभी दिशाएं एक संग है पृत्वी मा के राज़ दुलारे हम है सूरच चां सितारे बड़ी गुड़ अभी जो शब्द एक दूसरे के समान अर्थ बताते हैं उन्हें पर्यायवाच्छी या समान अर्थ वाले शब्द कहते हैं पर्यायवाच्छिप को पता है ना सिनोनिम से इंगलिश हो वोलते हैं मतलब उनके मेनिंग सेम होता है तो अभी देखते हैं सबके परियावाची सूरज का क्या होता है? सूरे और रवी चांद का कौन सा होता है? शशी और इंदू परवत का पहार और शैल आसमान का कौन सा होता है? आकाश और गगन नेक्स्ट सिके नमर क्या है? नीचे दीब गई पंक्तियों को पढ़िये और सही उत्तर चुनकर सही का निसान लगाई है तो इसमें क्या लिखा है? धूप चांद ने के कपड़ों से ढखा हुआ हम सबका तन है हम हैं एक बिश्व के तारे हम हैं सूरच चान सितारे अभी यह हमने फोर लाइन पढ़ी है चार लाइन पढ़ी है कवीता किया अब इनसे ही हमें सही टिक लगा के अंशर देना है का नमर क्या है? किसके कपड़ों से सबका तन ढखा है? किसके कपड़ों से ढखा है? धूप चान्नी के कपड़ों से तो रेशम के, तारों के या धूप चान्नी के आंसर क्या है? धूप चान्नी के तो इसमें जो सरकल है उसमें टिक करना है next खा नंबर तन से मिलता जुलता तुक वाला शब्द कौन सा है मतलब राइमिंग वर्ड्स होते हैं एकी जैसे राइम निकलता है एकी जैसे तुक निकलता है वही वर्ड्स देखने हैं तन से क्या है? तब धन या हम तो कौन सा है? राइमिंग वर्स धन, very good next गाल नंबर बिश्यू का सामानारती शब्द कौन सा है बिश्यू का सामानारती इसमें तिक करना है 3rd number किया है जो शब्द समान टुक वाले नहीं है उन पर सही निशान लगाई innा इसमें गिजया भालक soup की यह तीन इसे समान टुक वाले में निकल ना चाहिये सर्ब निकलना चाहिए तो बालक, पालक, चालक, विशाल, इसमें कौन सा लग है? विशाल, इसमें टिक करना है, next कौन है? संग, संग में क्या है? बिश्व, धं, रंग, धंग, रंग, संग, एक ही जैसा हो गया, बट बिश्व, अलग है, पीर क्या है? सागर, धवन, हवन इसका क्या है पवन, पवन का क्या है सागर धवन हवन, तो पवन धवन हवन, एक जैसा है सागर इसमें अलग है, तो सागर में टिक करना है, नेक्स क्या है तन मन नन्ने धन, तो इसमें तन मन और धन एक जैसा है और नन्ने वर्ड अलग है, तो इसमें नन्ने में टिक करना है, फिर आप मूल परक प्रिशन इसमें क्या life skills के questions है आपकी कक्षा में कोई बच्चा दूसरी प्रदेश से आया है ना बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो अलग-लग प्रदेश से आया होंगे उसे अपने प्रदेश की किन-किन विश्रिष्टाओं के बारे में बता है उनको तो यह तो क्लास में ही जब हम मिलेंगे तब सभी लोग discuss करेंगे सब अपने अपने state के बारे में बताएंगे आप अपने विद्याल की एकता बनाये रखने के लिए क्या-क्या योगदान दे सकते हैं ये भी हम तब ही discuss करेंगे फिर सोस समझ की बात thinking and logical isk कविता में बच् होते हैं और वो प्रकृति की गोद में वैसे ही खेलते हैं जैसे सूरचल सितारे रहते हैं वैसे ही बच्चे भी रहते हैं नेक्स प्रकृति के वे कौन-कौन सी देने हैं जो सबकी सहायता विना भेदबाव के करती हैं कविता से ढूनिये और चित्र बनाएं आपको इसमें चित्र बनाने हैं तैसी प्रिकृति में कौन कॉन सी चीज़े में as we give the tree and weà फ्रूड देते हैं बहुत कुछ देते हैं चैला शेड तो इसके किसे बनाने पिड्स सेक ट्री ट्रीड की पेड पीरीड पीर सूरज की डीशे च को एक नदिते है आहरों सोरच तौहमें सूरज की यहांग थीचर बनाना यह कुछ छेटे र collapse भी चित्र बना सकते हैं या फिर नदियां होती है जो नदियां होती है वो हमें पानी देती हैं हमसे कुछ लेती है कुछ नहीं लेती है तो उसका भी हम चित्र बना सकते हैं अपने मर्जी से कोई वे ऐसी चार चीजे देखना जो प्रिकृती में होती हैं और हमाएं बिना भे के अंत में मैं आपको homework दूँगी, आप उसको homework को करेंगे और फिर उसको notebook में लिखेंगे हिंदी परिवेश की जो notebook होगी आपको उसमें लिखना है